इस वीडियो में हम आपको Reimer tiemann reaction बताने वाले हैं और साथ में उसकी Mechanism भी बताएंगे। तो सबसे पहले हम Reimer tiemann reaction पढ़ेंगे। C H C L three मतलब chloroform के साथ सबसे पहले हम Reimer tiemann reaction पढ़ेंगे। इसके बाद Reimer tiemann reaction दो प्रकार से होता है, तो एक chloroform के साथ और दूसरा होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ। तो इस, इस वीडियो में हम केवल chloroform के साथ पढ़ेंगे और उसकी Mechanism जानेंगे। फिर अगली वीडियो में हम आपको Reimer tiemann reaction जो है कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ बताएंगे। तो चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि आपको Reimer tiemann reaction क्या होता है और उसकी Mechanism कैसे करते हैं। तो आप जानते हैं Reimer tiemann reaction यह फिनाल से रिलेटेड है। आपसे एक नंबर में पूछ लिया जाता है कि Reimer tiemann reaction किससे रिलेटेड है या Reimer tiemann reaction is related to, option दे देगा आपको फिनाल, अल्कोहल, ईथर। तो आपको पता होना चाहिए कि यह फिनाल से रिलेटेड है। तो फिनाल, फिनाल से रिलेटेड है तो आपको फिनाल पता है कि फिनाल में ओ एच ग्रुप जो है डा बेंजीन रिंग से डायरेक्ट अटैच होता है, उसको फिनाल कहते हैं। फिनाल, फिनाल कहते हैं। फिला, फिनाल को हम C H C L three chloroform, chloroform के साथ हम जब ट्रीट करते हैं, chloroform के साथ ट्रीट करते हैं in presence of base, base में हम लेते हैं एन ए ओ एच या के ओ एच लेते हैं बेस में। एन ए ओ एच और के ओ एच एक स्ट्रांग बेस है। इस जो Reimer tiemann reaction होता है वह स्ट्रांग बेस के साथ करवाया जाता है। या आप यहाँ पर के ओ एच ले सकते हैं। और यह रिएक्शन 60 डिग्री सेंटीग्रेड के पर हिट करते हैं इसको, तब हमको जो प्रोडक्ट मिलता है वह आर्थो हाइड्रॉक्सी, आर्थो हाइड्रॉक्सी बेंजल्डिहाइड मिलता है। आर्थो हाइड्रॉक्सी बेंजल्डिहाइड जो है मेजर अमाउंट, मेजर अमाउंट में मिलता है और पैरा हाइड्रॉक्सी जो है पैरा हाइड्रॉक्सी भी मिलता है, या माइनर अमाउंट में मिलता है। Reimer tiemann reaction में जब हम फिना, फिनाल को chloroform के साथ ट्रीट करते हैं in presence of base at 60 degree centigrade to form ortho hydroxy benzaldehyde और पैरा हाइड्रॉक्सी बेंजल्डिहाइड। आप इसका नाम लिख लीजिए। देखिए यह सी एच ओ ग्रुप एक सीनियर ग्रुप है in comparison to O H. तब आप नंबरिंग यहाँ से करेंगे, इस पे इसके रिस्पेक्ट में यह वाला पोजीशन आर्थो है, आर्थो पर ओ एच है। जब C H O group present रहता है तब हम ओ एच को हाइड्रॉक्सी कहते हैं, तो आर्थो पोजीशन पर है इसलिए हम इसको ortho hydroxy, ortho hydroxy benzaldehyde, benzaldehyde डिहाइड। इसको पैरा, इस या सी एच ओ ग्रुप है इसके रिस्पेक्ट में या आर्थो या मेटा या पैरा, तब इसको हम कहेंगे पैरा, पैरा पर हाइड्रॉक्सी ग्रुप है तो पैरा हाइड्रॉक्सी, पैरा हाइड्रॉक्सी और बेंजल डिहाइड है तो benzaldehyde, benzaldehyde, benzaldehyde. चलिए इसकी Mechanism चेक करिए। Mechanism, Mechanism में आप सर्वप्रथम सबसे पहले लिखेंगे स्टेप फर्स्ट। स्टेप फर्स्ट में आपका जो है generation of nucleophile, generation of electrophile, generation of electrophile. देखिए इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल, देखिए इलेक्ट्रोफाइल कैसे जनरेट होता है, यही आपको रिएक्शन Mechanism में जानना है कि इलेक्ट्रोफाइल कैसे जनरेट होता है। तब आपको पता होना चाहिए कि देखिए सबसे पहले हमने यहाँ बेस लिया है एन ओ एच, तो यह बेस जो है N A O H, N A O H यह आयोनाइज होगा, आयोनाइज होगा तो हमको एन ए प्लस और ओ एच माइनस मिलेंगे, मिलेंगे ना, आप ये जानते हैं, बेसिक बात है। फिर यहाँ पर हमने जो है chloroform लिया है, chloroform में देखिए सी और एच, सी एच है तो इसको हम ऐसे लिख दें, इसके साथ तीन क्लोरीन एटम लगे हुए हैं, तीनों को हम यहाँ पर ऐसे लिख दे रहे हैं। देखिए हमने इस स्ट्रक्चर को ऐसे लिखा है तो आपको कोई सुविधा नहीं, हमने आपको सुविधा के लिए ऐसे बनाया है। तो फिर इसके बाद जो आपका बेस है ओ एच आएगा, यहाँ पर देखिए कार्बन और हाइड्रोजन की निगेटिव इलेक्ट्रोनिगेटिव में डिफरेंस है, तो जो आपका कार्बन है या हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है तो यह अपना इलेक्ट्रॉन इस तरफ शिफ्ट कर देगा, तब हाइड्रोजन जब बाहर निकलेगा तो एच प्लस के रूप में निकलेगा और यहाँ ओ एच जो है आपका माइनस है तो इस एच को पकड़ेगा और minus H two O, O H और ये एच, एच टू ओ के रूप में बाहर हो जाएंगे। और देखिए इस ये कार्बन ने इलेक्ट्रॉन लिया तो इसके ऊपर निगेटिव आ जाएगा, यह कार्बन इसके ऊपर निगेटिव, इसके साथ तीन क्लोरीन एटम लगे हुए हैं तो तीनों को आप लगा दीजिए, तीनों को आप लगा दीजिए। देखिए यहाँ पर कार्बन की कितनी वैलेंसी, एक दो तीन चार, यहाँ पर डॉट। अब देखिए यहाँ पर आपका जो यहाँ पर निगेटिव चार्ज है यानी इलेक्ट्रॉन की अधिकता है, और यह क्लोरीन आप जानते हैं कि एक बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप है, तो यह यहाँ से इलेक्ट्रॉन ले कार्बन का लेगा और बाहर निकल जाएगा, यह बाहर निकल जाएगा। तो आप इसको यहाँ माइनस बाहर दिखाइए। जब यह यहाँ से इन दोनों के बीच में कार्बन का भी इलेक्ट्रॉन है, यह इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकलेगा तो कार्बन पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता है तो कमी आ जाएगी। तब देखिए स्ट्रक्चर यहाँ पर एक क्लोरीन एटम निकल जाएगा तो दो बचेंगे, दो को हम इस साइड दिखा दें और इनका इलेक्ट्रॉन यहाँ पर। इसी को हम कहते हैं डाइक्लोरो कार्बीन, इसी को डाइक्लोरो डाइक्लोरो कार्बीन, इसी को हम डाइक्लोरो कार्बीन डाइक्लोरोकार्बीन कहते हैं। यही आपका इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल है। आप जानते हैं इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है तब हम उसको इलेक्ट्रोफाइल कहते हैं। लेकिन हमने आपको देखिए बताया था कि इलेक्ट्रोफाइल दो प्रकार के होते हैं, एक न्यूट्रल और दूसरा पॉजिटिव चार्ज। एक पॉजिटिवली चार्ज वाला इलेक्ट्रोफाइल होता है और न्यूट्रल। तो यह जो यहाँ पर एक कार्बीन है यह न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करता है। आप लिख लीजिए neutral, neutral electrophile, neutral electrophile. आप नोट कर लीजिए यह जो क्लोरो डाइक्लोरो कार्बिन है यह न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करता है और यह आपका इलेक्ट्रोफाइल है। अब यह फिनाल पर अटैक करेगा तो आप सेकेंड स्टेप लिखेंगे, step, step second attack of electrophile, attack of electrophile. अब यह इलेक्ट्रोफाइल जो है अटैक करेगा, कहाँ अटैक करेगा? फिनाल पर। देखिए फिनाल पर अटैक करेगा तो अटैक करवाइए आप फिनाल पर। देखिए आपका फिनाल, यह फिनाल होता है, यह आपका फिनाल है। फिनाल के इस पोजीशन पर वह आप जानते हैं यह ओ एच ग्रुप जो होता है आर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है, आर्थो और पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है। मतलब जब आप इसका रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रा करेंगे तो यहाँ पर और आर्थो और पैरा पर निगेटिव चार्ज मिलेगा। तो यहाँ इलेक्ट्रोफाइल की यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अधिक होगी तो इलेक्ट्रोफाइल देखिए न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल यानी इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तो यह वहीं अटैक करता है जहाँ इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की अधिकता है इसलिए यह यहाँ अटैक करेगा। चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पर कैसे निगेटिव चार्ज आया। इस, इस हाइड्रोजन को हम ऐसे यहाँ पर लिख सकते हैं, इस ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच बांड है, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, यह इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ शिफ्ट कर लेगा। तो अगला जो स्ट्रक्चर हमको मिलेगा रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर, यदि आपको यह पता होता तो हमको यह बताना न पड़ता। देखिए जब ऑक्सीजन ने अपने यह इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच लिया तो ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव चार्ज। अब अगला जो रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर मिलेगा या निगेटिव यहाँ पर आएगा और यह वाला यहाँ पर आएगा। तो देखिए जब यह वाला यहाँ पर आया तो यहाँ पर डबल बॉन्ड एक पहले था, यह निगेटिव चार्ज यहाँ पर आएगा तो यहाँ डबल बॉन्ड, या ऑक्सीजन की डबल बॉन्ड, और यह वाला यहाँ आया तो यहाँ पर निगेटिव चार्ज, और दोनों जैसे हैं वैसे कर दीजिए। देखिए यहाँ पर निगेटिव चार्ज आ गया और हमने आपको बताया कि जो यहाँ पर दोनों आर्थो एंड पैरा दोनों प्रकार के कंपाउंड मिलते हैं, तो यह आर्थो वाला जो है मेजर अमाउंट में मिलता है, तो हम आर्थो पर अटैक करवाएंगे। तो देखिए आर्थो पोजीशन पर यहाँ पर निगेटिव चार्ज है, तो हमारा जो इलेक्ट्रोफाइल है, न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल, यही अटैक करेगा क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तो यह वहीं अटैक करेगा जहाँ इलेक्ट्रॉन की अधिकता है। तो देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता है, निगेटिव चार्ज है, यहाँ पर यह अटैक करेगा। और देखिए अटैक करने के बाद क्या होता है, यहाँ ऑक्सीजन डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड, और यहाँ पर, यहाँ पर आप ज्यों का त्यों लिखिए। इसके बाद देखिए जब यह यहाँ अटैक करेगा, यहाँ एक हाइड्रोजन भी तो है, हाइड्रोजन रिप्लेस होगा तभी ना यह ग्रुप यहाँ से जुड़ेगा कार्बन से। तो यहाँ से एक हाइड्रोजन जब रिप्लेस होगा तो यह ग्रुप यहाँ जाकर यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो उस हाइड्रोजन को हम यहाँ दिखा दे रहे हैं, और, और, और यह ग्रुप जाकर यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो आप कार्बन और यहाँ पर दो सी एल एटम है तो दो सी एल एटम, और देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी थी, जब यह अटैक किया तो यह वाला निगेटिव चार्ज इस पर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ यह न्यूट्रल था, यहाँ पर यह पॉजिटिव चार्ज जब इलेक्ट्रॉन ले लिया, अरे भाई इसके पास कुछ भी नहीं था, यानी यह न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल हमने आपको बताया। जब यह इसने इलेक्ट्रॉन दिया, यहाँ पर यह अटैक किया तो इसके पास इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो गई, इसके पास निगेटिव चार्ज आ गया। अब यहाँ उसी निगेटिव चार्ज को हम यहाँ पर लिख रहे हैं। अब इसके बाद जो होगा देखिए यहाँ पर देखिए इसकी रिंग की एरोमेटिसिटी सही नहीं है, मतलब यहाँ पर यह हाइड्रोजन यह यहाँ आएगा और यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा और जो है एच प्लस के रूप में हाइड्रोजन बाहर निकलेगा। हाइड्रोजन जो है एच प्लस के बाहर रूप, रूप में बाहर निकलेगा, तब एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा और यह कार्बन माइनस है तो एच प्लस और यह दोनों मिलकर बॉन्ड बना लेंगे। देखिए इस तरह से आप इसके बाद यहाँ से ऐसे शुरू करेंगे, यहाँ पर डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड दिखाइए, यहाँ पर ऐसे है। जब यह हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देगा तो यहाँ पर डबल बॉन्ड, रिंग की एरोमेटिसिटी, रिंग की एरोमेटिसिटी कंप्लीट हो गई। अब इसके बाद देखिए जो यह कार्बन इसके साथ जुड़ा हुआ है, जब यह एच प्लस बाहर जाएगा, एच प्लस के रूप में बाहर जाएगा और यह निगेटिव वाला है तो इसको पकड़कर अब प्लस माइनस वाले एक बॉन्ड बना लेंगे। तो कार्बन हाइड्रोजन और दो सी एल एटम लगे हुए हैं तो दो सी एल एटम। अब इसके बाद क्या होगा देखिए, इसके बाद जो हमारा, जो हमारा बेस है न्यूक्लियो ओ एच, अब वह अटैक करेगा ओ एच, अब यह इस पर अटैक करेगा। तो अगला स्टेप देखिए, रिंग की एरोमेटिसिटी और यह डबल बॉन्ड। और देखिए यहाँ से एक क्लोरीन एटम आप बाहर निकलेगा। आप जानते हैं क्लोरीन एक अच्छा लिविंग ग्रुप माना जाता है, तो यह एक, एक बाहर निकलेगा आप इलेक्ट्रॉन लेकर, तो आप इसको माइनस पर यहाँ दिखाइए और यह एक ग्रुप जाकर ओ एच जो है जाकर यहाँ जुड़ेगा, तो आप सी एच एच को यहाँ पर दिखाइए। एक सी एल माइन बाहर निकला, तो जब एक दो तीन चार कार्बन की चारों वैलेंसी फ्री नहीं, चारों वैलेंसी देखिए पूर्ण है, तो एक सी एल हटेगा तभी ना यह न्यूक्लियोफाइल जो है ओ एच अटैक करेगा। जब यह बाहर निकला, जैसे यह बाहर निकलता है वैसे ही ओ एच अटैक कर देता है, तो यह सी एल बाहर निकला और ओ एच अटैक किया तो यहाँ पर बांड बना लिया। इस ओ एच को हम ऐसे लिखें। अब इसके बाद देखिए यह वाला जो एच है यहाँ पर जाएगा, यहाँ पर डबल बांड आ जाएगा और यह एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा और यह वाला बांड फिर ऊपर जाएगा तो इसके ऊपर निगेटिव चार्ज आ जाएगा, इसके ऊपर निगेटिव चार्ज आएगा तो यह एच प्लस के रूप में बाहर जाएगा, तो यही जा, जाकर एच इसके साथ जुड़ जाएगा। और देखिए फाइनल प्रोडक्ट हमारा कि इसकी एरोमेटिसिटी, यह डबल बॉन्ड था, जब यह ऊपर गया तो माइनस में हो जाएगा और यह एच प्लस बाहर निकलेगा, क्योंकि यह अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दिया, यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा तो एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा, तो यह ऑक्सीजन माइनस वाला इसको पकड़कर ओ एच बना लेगा। यह फिनाल हो गया हमारा। और देखिए यह कार्बन है और यह, यह बाहर निकलेगा, इस यहाँ पर यह बाहर निकलेगा और यहाँ पर डबल बॉन्ड क्रिएट हो जाएगा। तो देखिए इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड, इस डबल बॉन्ड को हम यहाँ दिखा दें, कोई दिक्कत। यह हाइड्रोजन तो आप जानते हैं कि यहाँ जाकर जुड़ गया और इसके ऊपर एक कार्बन है, हाइड्रोजन है, उस हाइड्रोजन को हम यहाँ दिखा दिए। देखिए यह आपका C H O O H, यही आपका मेन प्रोडक्ट है, para hydroxy benzyl ortho hydroxy, ortho hydroxy, ortho hydroxy benzyl benzaldehyde, यही आपका प्रोडक्ट है। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह Mechanism समझ में आए तो एक, एक बार आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।